अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे jhinga और methi ki bhaji। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी कॉम्बिनेशन होता है और बहुत मज़ेदार बनती है ये भाजी। तो रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए पैन या फिर कढ़ाई में ऑयल गरम कर लेंगे। आधा कप ऑयल लिया है मैंने। ऑयल के गर्म हो जाने पर इसमें एक टीस्पून रेगुलर वाला सादा ज़ीरा ऐड कर लेंगे। ज़ीरे को फ्राई करेंगे। फिर ऐड कर लेंगे दो मीडियम साइज़ की pyaz, बारीक सी चॉप करके pyaz को ऐड करेंगे और pyaz को फ्राई कर लेंगे। pyaz को हमें ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस हल्की सी पिंक और सॉफ्ट हो जाए pyaz, इतना ही फ्राई करेंगे। फिर ऐड कर लेंगे एक बड़ा चम्मच adrak lassan पिसा हुआ और एक छोटा चम्मच दरदरी पिसी हुई Hari Mirchi डाली है मैंने। आप मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अब भून लेंगे adrak lassan की कच्ची स्मेल जाने तक। तो यहाँ बहुत अच्छी तरह से मैंने इसे दो मिनट के लिए भून लिया है। अब ऐड कर लेंगे इसमें मीडियम साइज़ के दो tamatar, रफली कट करके ऐड करेंगे। इसी के साथ ऐड करेंगे एक tbsp dhaniya powder, एक tsp mirchi powder, आधा टीस्पून haldi powder, आधा टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, पाव चम्मच garam masala, पाव चम्मच Kali mirch powder और टेस्ट के हिसाब से Namak ऐड कर लीजिएगा। अब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। आप अगर लाल मिर्च नहीं यूज़ करना चाहते इस रेसिपी में तो आप Hari Mirchi ही ज़्यादा यूज़ कर लीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्स करके बस थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लेंगे और tamatar के सॉफ्ट हो जाने तक हमें इसे ढककर कुक करना है मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो यहाँ सात मिनट बाद मैंने देखिए देखा है tamatar जो है अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और अच्छी तरह से हमारा मसाला भून गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे हम jhinga। तो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के ये prawns लिए हैं। आपकी मर्ज़ी, आप छोटे बड़े या जितने चाहे कम ज़्यादा उतने prawns इसमें ऐड कर लीजिए। prawns ऐड करने के बाद हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे। सारे मसालों के साथ अच्छे से prawns मिक्स हो जाए, इस तरह से मिक्स करना है हमें। तो याद रहे कि हल्के हाथों से ही मिक्स करेंगे prawns को। तो यहाँ अच्छी तरह से मिक्स हो गए प्रॉन मसाले के साथ। अब कवर करके इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। तो सात मिनट बाद हमारे जो prawns है वो अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं, पक चुके हैं और ऑयल भी वापस से सेपरेट हो गया है। आप चाहे तो इसी तरह से भी इसे सर्व कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं methi jhinga बना रही हूँ तो मैं इसमें methi भी ऐड करने वाली हूँ। बस एक मिनट के लिए इसे भूनेंगे, उसके बाद इसमें ताज़ा methi ऐड करेंगे। यहाँ मैंने तीन छोटे-छोटे bunch लिए थे methi के और इसे तोड़कर अच्छी तरह से इसे वॉश कर लिया था। methi में काफ़ी सारी मिट्टी होती है, डस्ट होता है, तो तीन चार पानी से अच्छे से वॉश करने के बाद ड्रेन करके methi को ऐड कीजिएगा।
methi ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बहुत टेस्टी बनती है ये methi bhaji की रेसिपी। तो रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छे से मिक्स हो जाए सारी चीज़ें देखिए। उसके बाद हमें मीडियम फ्लेम पर methi को पका लेना है। तो ज़्यादा देर नहीं लगती है methi ऐड करने के बाद भाजी पकने में। मीडियम फ्लेम पर बस पाँच छः मिनट के लिए इसे पका लीजिएगा। तो यहाँ देखिए पाँच छः मिनट बाद हमारी जो methi है इस तरह से हो जाएगी। अब जो पानी इसमें बचा हुआ है, अगर आप इसे पूरी तरह से ड्राई करना चाहते हैं तो फ्लेम को फास्ट कर दीजिएगा और इस तरह से भून लीजिएगा। बस एक मिनट के लिए भून लेंगे सारा पानी ड्राई होने के बाद। और हमारी methi jhinga की recipe यहाँ पर बनकर तैयार है। इसे सर्व कर लीजिएगा गर्मा-गर्म रोटियों के साथ, चपातियों के साथ या फिर दाल चावल और खिचड़ी के साथ भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.